इनकम फ्रॉम सैलरी के वीडियोस में अभी तक हमने देखा है बेसिक सैलरी के रूल्स देखे हम कैसे उसकी गणना करते हैं। फिर हमने अलाउंसेस देखे, भत्ते जो तीन तरह के थे हमारे, पूर्णतः कर योग्य, अंशतः कर योग्य, पूर्णतः कर मुक्त। फिर हमने देखे profits in lieu of salary, यानी वेतन के स्थान पे क्या क्या लाभ मिलते हैं, उसकी कर मुक्ति और कर योग्य के क्या नियम है। फिर हमने देखी कटौतियाँ कैसे स्वीकृत करते हैं। अब जो वीडियो यहाँ से स्टार्ट होंगे हमारे, वो वीडियो हमारे हैं टैक्सेबल परक्यूजिट्स के बारे में, कर योग्य सुविधाओं के बारे में। तो परक्यूजिट्स यानी सुविधाएँ, इसको भी तीन भागों में बांटा गया है। एक जो सभी कर्मचारियों के लिए कर योग्य है, एक जो सभी कर्मचारियों के लिए कर मुक्त है, और एक जो विशिष्ट कर्मचारियों के लिए कर योग्य है। इसमें जो सबसे पहला मैं यहाँ पे शुरू कर रही हूँ, वो मैं शुरू कर रही हूँ आपके लिए सभी कर्मचारियों के लिए कर योग्य अनुलाभ। ये वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है क्योंकि यहाँ पे मैं सारे वो सारी वो सुविधाएँ जो सभी कर्मचारी कर योग्य है उनको हम कैसे कैसे शामिल करेंगे, दिखाएंगे, उसके बारे में बताऊंगी। ये पूरा वीडियो भी पिछली वीडियो की तरह थ्योरी बेस ही है। इसमें रूल्स के बारे में मैं आपको समझा रही हूँ। इसमें जो मेन मेन पॉइंट्स हैं जो थोड़े से बड़े और इम्पोर्टेंट हैं, उनके मैंने अलग से वीडियो बनाए हैं। जैसे आप यहाँ पढ़ेंगे मुफ्त मकान की सुविधा, तो मुफ्त मकान की सुविधा अपने आप में एक पूरा टॉपिक है जिसको समझना है और हमें याद करना है। तो ऐसे वीडियो मैंने अलग से बनाया हुआ है मुफ्त मकान की सुविधा का मूल्यांकन, उसको मैंने यहाँ शामिल नहीं किया है। यहाँ पे सिर्फ वो बातें जो टैक्सेबल तो हैं लेकिन बहुत बड़ी नहीं है, उन सबको मैंने इस वीडियो में शामिल किया है। जो पॉइंट्स इस वीडियो में शामिल नहीं है उनके अलग से आगे वीडियो आपके पास आएंगे। तो इस वीडियो में जो चीज़ मैं समझाऊंगी उसकी थ्योरी आपको वही सेम पढ़नी है, समझनी है, याद करनी है, ताकि जब आगे के अपने एग्जाम्पल आएंगे तो आप उनको समझ सकें। अब मैं बताऊँ अंतर कि क्या अंतर है अलाउंसेज में और सुविधा में। जैसे आप अलाउंसेज पढ़ें तो आपने एक शब्द पढ़ा होगा हाउस रेंट अलाउंस, मकान किराया भत्ता। यहाँ पे हम पढ़ेंगे हाउस फैसिलिटी। ऐसे वहाँ पे अपने एक पॉइंट पढ़ा था मेडिकल अलाउंस, चिकित्सा भत्ता, यहाँ पे अपन पढ़ेंगे मेडिकल फैसिलिटी। सेम इसी तरीके से वहाँ पे था एजुकेशन अलाउंस, यहाँ पर आएगा एजुकेशन फैसिलिटी। वहाँ पे था सर्वेंट अलाउंस, यहाँ पर आएगी सर्वेंट फैसिलिटी। तो क्या अंतर है हमारा अलाउंस में और फैसिलिटी में? फैसिलिटी जिसको हम बोलते हैं परक्यूजिट्स। तो अलाउंस तो वो चीज़ है जिसमें आपको मकान किराए के नाम से या चिकित्सा के नाम से या एजुकेशन के नाम से या सर्वेंट के नाम से कोई राशि पर मंथ सैलरी के साथ फिक्स राशि के रूप में मिलती है, चाहे आप उसको वास्तव में खर्च करें या नहीं करें, वो आपको हर महीने मिलेगी मिलेगी। यानी आप बीमार हो चाहे नहीं हो, आपको हर महीने एक चिकित्सा भत्ता मिलता है। आप सर्वेंट रखो चाहे ना रखो, आपको सर्वेंट अलाउंस मिलता है। आपके बच्चे स्कूल में पढ़ने के लिए आपको उस पैसे की ज़रूरत हो चाहे नहीं हो, लेकिन आपको एक एजुकेशन अलाउंस बच्चों का मिल ही रहा है आपका, चाहे खर्चा कम हो चाहे खर्चा ज़्यादा हो, एक फ़िक्स राशि आपको हर महीने मिलती है, वो आपके होते हैं भत्ते।
सुविधाओं में ये होता है कि आपको राशि पेमेंट नहीं करता है नियोक्ता, आपको वो चीज़ प्रोवाइड करा देता है। वो आपको मकान किराया का पैसा नहीं दे रहा, वो आपको मकान दे रहा है रहने के लिए। वो पैसा नहीं दे रहा आपको चिकित्सा के लिए, आपके बीमार पड़ने पर वो आपका इलाज कराने की सुविधा दे रहा है आपको, या आपको बच्चों के पढ़ने की फैसिलिटी दे रहा है आपको, या फिर आपको सर्वेंट की फैसिलिटी दे रहा है, मतलब आपके घर पे ही सर्वेंट लगा के दे रहा है। तो जब सुविधा के रूप में देता है तो वो कहलाती है हमारी फैसिलिटी या फिर Perquisites. तो Perquisites को यहाँ पे तीन भागों में बांटा हुआ है। पहली अपनी जो कैटेगरी है वो है सभी कर्मचारियों के लिए कर योग्य अनुलाभ। कौन-कौन से हैं? तो यहाँ पे पहला और जो मुख्य है वो है अपना किराए से मुक्त सुसज्जित अथवा असुसज्जित मकान की सुविधा। मतलब फ्री में आपको रहने के लिए मकान दिया हुआ है जो सुसज्जित यानी फर्निश्ड हो सकता है, यानी साथ में आपको फर्नीचर दिया हुआ हो। अनफर्निश्ड हो सकता है, मतलब आपको सिर्फ मकान दिया हुआ है, आपको फर्नीचर साथ में और इक्विपमेंट्स आपको नहीं दिए गए हैं। मतलब मकान यदि आपको फर्नीचर और डोमेस्टिक इक्विपमेंट के साथ दिया है तो उसको हम बोलेंगे फर्निश्ड हाउस, सुसज्जित हाउस। और यदि केवल मकान दिया है, आपको साथ में कोई अन्य चीज़ें नहीं दी हैं, तो वो कहलाएगा हम लिए अनफर्निश्ड हाउस। तो ये सुविधा सभी कर्मचारियों के लिए पूर्णतः कर योग्य है। सेम ऐसे ही होटल में रहने की सुविधा, ये भी सभी कर्मचारियों के लिए कर योग्य है। पर इस वीडियो में मैं आपको इस नहीं बताऊंगी क्योंकि दोनों अपने आप में काफ़ी बड़ी रूल्स वाली एक सुविधा है। तो आगे एक वीडियो आएंगे जिसमें आपको समझाऊंगी मकान की सुविधा अपन कैसे कर योग्य करते हैं। नेक्स्ट जो सुविधा है सभी कर्मचारियों के लिए कर योग्य वो है व्यक्ति के दायित्वों का भुगतान। ऐसे ही एलआईसी का भुगतान, भविष्य निधि में एक सीमा से अधिक का भुगतान, उस अधिक राशि पर ब्याज की राशि और अन्य आनुषंगिक लाभ। आनुषंगिक लाभ जो है इसमें जब मैं यहाँ पे समझाऊंगी आगे आपको, तो जैसे यहाँ पे ब्याज मुक्त वाला है तो ब्याज मुक्त अपने आप में एक टॉपिक है, जिसको भी मैं आगे एक वीडियो में आपको अलग से मिलेगा। ऐसे चल संपत्तियों का टॉपिक भी आगे अलग से एक वीडियो में आएगा, ये भी अलग से एक वीडियो में आएगा। इसके आगे के जो पॉइंट्स है वो मैं आपको इस वीडियो के अंदर समझा रही हूँ। एक तो आपको इनके नाम याद रखने हैं, इन सारी सुविधाओं के आपको नाम याद रखने हैं कि कौन-कौन सी सुविधाएं ऐसी हैं जो सभी कर्मचारियों के लिए कर योग्य हैं। तो इन सुविधाएं जब भी आपके क्वेश्चन में आएंगी तो आपको टैक्सेबल करके इनकम में शामिल करनी है, चाहे कर्मचारी किसी भी प्रकार का हो। तो एक तो आपको इनके नाम याद रखने हैं, दूसरा आपको ये याद रखना है कि इनका मूल्यांकन कैसे किया जाएगा, यानी इनकी वैल्यू कितनी है जो आपको इनकम के अंदर शामिल करके दिखानी है। तो पहला जो है इसमें जो मुख्य मुख्य पॉइंट है बड़े बड़े वो तो आगे वीडियो में आएंगी, जो वीडियो में नहीं है वो मैं यहाँ कंपाइल कर रही हूँ। पहला है इसमें आपका कर नियोक्ता द्वारा कर्मचारी के किसी दायित्व का भुगतान।
कर्मचारी का दायित्व यानी कोई राशि जो कर्मचारी को चुकानी थी लेकिन उसके स्थान पर नियोक्ता ने चुका दी, उसको हम बोलते हैं नियोक्ता द्वारा कर्मचारी के दायित्वों का भुगतान। ऐसा भुगतान सभी कर्मचारियों के लिए पूर्णतः कर योग्य होगा। कौन कौन से हो सकते हैं? जैसे कर्मचारी के बिजली और पानी के बिलों का भुगतान जो नियोक्ता ने कर दिए हों, कर्मचारी के होटल और क्लब का भुगतान, उसके बिलों का भुगतान जो नियोक्ता ने कर दिया हो, कर्मचारी का आयकर या रोजगार कर जो नियोक्ता ने चुका दिया हो, कर्मचारी का कोई पर्सनल लोन था जिसका भुगतान नियोक्ता ने कर दिया हो, कर्मचारी के बच्चों का एजुकेशन का जो खर्चा था, शिक्षा का जो खर्चा था उसका भुगतान कर दिया हो, बशर्ते ये स्कूल एम्प्लॉयर का नहीं है, मतलब नियोक्ता का स्कूल नहीं होना चाहिए। उसके अलावा किसी और स्कूल में कर्मचारी के बच्चे पढ़ते हैं जहाँ पर उनकी फ़ीस देनी थी कर्मचारी को, लेकिन चुका दी है नियोक्ता ने। ऐसे कर्मचारी के घर पे कोई नौकर काम कर रहा था जिसका वेतन नियोक्ता ने चुका दिया हो, कार थी कर्मचारी की पर उसके खर्चे नियोक्ता ने वहन कर लिए हों, या फिर इसके अलावा कोई भी भुगतान, कोई भी अन्य राशि या बिल जो चुकानी थी कर्मचारी को चुका दिए नियोक्ता ने, ये सभी राशि सभी कर्मचारियों के लिए पूर्णतः कर योग्य होगी और जितना पैसा नियोक्ता ने चुकाया है उतना आपको इनकम के अंदर जोड़ के दिखाना है। कौन कौन से? बिजली पानी के बिलों का भुगतान, होटल क्लब के बिलों का भुगतान, आयकर या रोजगार कर, पर्सनल लोन, बच्चों की शिक्षा का खर्चा, नौकर का पैसा या फिर कार का पैसा या अन्य कोई भी बिल जो आपको चुकाना था। पर यहाँ पे ध्यान ये रखना है, जैसे बिजली पानी गैस का कनेक्शन है या घरेलू नौकर है या कार की सुविधा है, ये तीन मेन पॉइंट देखें क्योंकि आगे इनके बड़े बड़े वीडियोस भी आपके आएंगे। तो ये ऐसी चीज़ है, इस पर डिफरेंस देखो आप। यदि इसका जैसे बिजली पानी के गैस की सुविधा नहीं थी, आपने खुद बिजली पानी गैस की पेमेंट आपको करना था कर्मचारी को, पर चुका दिया नियोक्ता ने, तो वो व्यक्तिगत दायित्वों का भुगतान माना जाएगा। कार थी कर्मचारी की, उसका पैसा चुका दिया नियोक्ता ने, नौकर था कर्मचारी का, उसका पैसा चुका दिया नियोक्ता ने, तो ही ये व्यक्तिगत दायित्वों का भुगतान माना जाएगा और कर योग्य होगा। यदि इन तीनों की सुविधा दे रखी है, मतलब आपके नियोक्ता ने ही आपको सुविधा दे रखी है पानी बिजली गैस की, या घरेलू नौकर आपके नियोक्ता ने लगा के दिया है आपके घर पे, या कार की सुविधा आपके नियोक्ता ने दी है, तो फिर ये सभी के लिए कर योग्य नहीं होगा। फिर ये कर योग्य होगा केवल विशिष्ट कर्मचारियों के लिए। मतलब कर्मचारी विशिष्ट है तब तो ये तीन टैक्सेबल होंगे, विशिष्ट कर्मचारी नहीं है तो ये तीनों ही टैक्सेबल नहीं होंगे। कौन कौन सी चीज़? पानी बिजली गैस की सुविधा, विशिष्ट कर्मचारी की सुविधा, कार की सुविधा और ऐसे ही आपके नियोक्ता के स्कूल के अंदर बच्चों की शिक्षा सुविधा। ये सुविधाएं फिर टैक्सेबल होंगी सिर्फ विशिष्ट कर्मचारी होने पर टैक्सेबल होंगी, विशिष्ट कर्मचारी नहीं है तो ये टैक्सेबल नहीं होंगी। तो ये बात हमें यहाँ पर ध्यान रखनी है।
ऐसे ही कर्मचारी के जीवन बीमा प्रीमियम या वार्षिकी का कोई भुगतान करना हो, नियोक्ता ने चुका दिया हो तो ये भी सभी कर्मचारियों के लिए पूर्णतः कर योग्य होगा। लेकिन यदि कर्मचारी का कोई दुर्घटना बीमा प्रीमियम है या चिकित्सा बीमा प्रीमियम है या कर्मचारी राज्य बीमा प्रीमियम है जो चुकाना होता है नियोक्ता को, जो ज़रूरी होता है, जो नियोक्ता के फ़ायदे के लिए, मतलब दुर्घटना हो गई तो नियोक्ता का काम बाधित ना हो जाए या उसके इलाज पे खर्चा आप करेंगे तो उसके अंदर आपको ही फ़ायदा होगा। तो ये तीन बीमा ऐसे हैं जिसका प्रीमियम यदि चुकाया है नियोक्ता ने तो भी क्या होगा, हमारे लिए करमुक्त होगा। कौन कौन से? दुर्घटना बीमा, चिकित्सा बीमा, राज्य बीमा और फेडिलिटी बीमा, चरित्रता बीमा। ये चार बीमा ऐसा है जिसका प्रीमियम यदि चुकाया है नियोक्ता ने तो वह पूर्णतः करमुक्त होगा, आय में शामिल नहीं करना, ये अपना अपवाद है। ये पॉइंट अपना पहले भी आया था, अपने स्टार्टिंग में पढ़ा था। इसके अंदर प्रमाणित भविष्य निधि आरपीएफ, राष्ट्रीय पेंशन, नेशनल पेंशन स्कीम और अप्रूव्ड सुपरएनुएशन फंड, अनुमोदित अधिवार्षिकी निधि, इन तीनों में जो नियोक्ता का अंशदान है वो यदि साढ़े सात लाख रुपए से ज़्यादा है तो जितना भी ज़्यादा होगा साढ़े सात लाख से वो हमारा कर योग्य अनुलाभ होगा, आपको इनकम के अंदर जोड़ के दिखाना है। नियोक्ता का अंशदान आरपीएफ में, एनपीएस में और अनुमोदित सुपरएनुएशन फंड में, तीनों में जोड़ के देखेंगे। टोटल इन तीनों का अंशदान यदि साढ़े सात लाख रुपए से ज़्यादा है तो जितना भी ज़्यादा होगा वो हमारे लिए कर योग्य होगा और उस ज़्यादा राशि पे जितना ब्याज होगा वो भी हमारे लिए कर योग्य होगा। मतलब साढ़े सात लाख से जितना ज़्यादा पैसा है वो तो कर योग्य है ही जो है ही, उस साढ़े सात लाख से जो आज ज़्यादा पैसे पे ब्याज होगा वो भी सभी कर्मचारियों के लिए कर योग्य होगा, वो भी आपको इनकम के अंदर शामिल करके दिखाना है। इसके अलावा कुछ आपके अदर फ्रिंज बेनिफिट्स हैं, कौन-कौन से हैं, उसमें कुछ आगे के टॉपिक्स हैं जो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी। उसमें चौथा जो पॉइंट है वो है कर्मचारी स्टॉक विकल्प योजना। ये होता क्या है कि कभी-कभी नियोक्ता अपने खुद के शेयर्स अपने कर्मचारियों को किसी अच्छे काम के बदले में या किसी इंसेंटिव के फॉर्म में उनको सस्ती दरों पर या मुफ्त में देता है, या तो फ्री में दे रहा है या सस्ती दर दे रहा है या फिर किसी काम के बदले में दे रहा है। मतलब कोई काम करके दिया जिसका भुगतान आपने नकद की जगह पर शेयर्स पेमेंट कर दिया, आपने कहा मैं कैश पेमेंट नहीं करूंगा आपको काम के बदले में, मैं आपको शेयर्स दे दूंगा। ऐसे जो शेयर्स हैं वो कहलाते हैं हमारे लिए स्वेट इक्विटी शेयर्स, जिसको हम बोलते हैं कर्मचारी स्टॉक विकल्प योजना। स्टॉक मतलब कैश की जगह आपको शेयर्स का ऑफर दिया जा रहा है, शेयर्स आपको दिए जा रहे हैं। तो ऐसे शेयर्स यदि आपको मिलते हैं तो ये भी कर, कर योग्य होंगे सभी कर्मचारियों के लिए। पर इनकी वैल्यू कैसे निकालेंगे हम, तो उसमें पहला है कि यदि शेयर्स आपके स्टॉक एक्सचेंज पे रजिस्टर्ड हैं, अधिसूचित हैं, तो जिस डेट को आप इन अंशों का उपयोग कर रहे हैं उस तारीख को जो उचित बाजार मूल्य होगा, यानी जो एवरेज प्राइस होगी उस, उस दिन की ओपनिंग वैल्यू प्लस उस दिन की closing value divided by two, जो राशि निकलेगी वो हमारे लिए पूर्णतः कर योग्य होगी।
यदि अंश आपके अधिसूचित नहीं है तो जो भी मर्चेंट बैंकर आपकी राशि तय करेगा वही राशि आपकी सुविधा का मूल्य मान ली जाएगी। अधिसूचित है तो आप खुद निकालेंगे कि आपकी एवरेज मार्केट प्राइस क्या आ रही है। अधिसूचित नहीं है तो जो भी मर्चेंट बैंकर आपकी रेट फिक्स करेगा वही रेट आपके लिए पूर्णतः कर योग्य हो जाएगी। ऐसी अवकाश यात्रा के दौरान यात्रा, पर्यटन, आवास व अन्य भत्ते। यदि अवकाश के दौरान मतलब छुट्टियों के लिए यदि कर्मचारी कहीं बाहर घूमने जाता है तो जो खर्चे आपकी नियोक्ता देता है या फिर खर्चों का जो रीएम्बर्स करता है, तो उस राशि का नियम है कि यदि सुविधा सभी कर्मचारियों को समान रूप से मिलती है, सारे कर्मचारियों को, तो फिर ये जितना भी पैसा खर्च करेगा वो सुविधा का मूल्य माना जाएगा। यदि सबको समान रूप से नहीं मिलती है तो फिर हम देखेंगे कि इस चीज़ के लिए कोई और संस्था, मतलब बाहर की कोई एजेंसी कितना वसूल करती। मतलब यदि कर्मचारी यहाँ की बजाय किसी और ट्रैवल एजेंसी से या किसी और तरीके से बाहर घूमने जाता तो कितना पैसा खर्च होता, तो जितना पैसा खर्च होता उतनी राशि हमारी यहाँ पर टैक्सेबल हो जाएगी। पर यदि कर्मचारी ऑफिस के काम से बाहर गया है तो फिर सुविधा पूर्णतः करमुक्त होगी, इसमें शामिल नहीं होगी, बशर्ते वो ऑफिस के काम से गया हो, जिसका पूरा लेखा हो, जिसमें आपका अप्रूवल हो कि हाँ ये सही ऑफिस के काम से गया है। पर यदि कर्मचारी के साथ कर्मचारी की फैमिली के मेंबर्स भी घूमने चले गए हों या काम ख़त्म होने के बाद भी आपका कर्मचारी वहाँ पे ठहर जाता है, तो जो भी एक्स्ट्रा खर्चा होगा वो एक्स्ट्रा खर्चा हमारा सुविधा का मूल्य माना जाएगा। मैं इस पॉइंट को वापस रिपीट कर देती हूँ एक बार। यदि कर्मचारी बाहर घूमने जाता है छुट्टियों के अंदर, तो यदि सारे कर्मचारियों को सभी सुविधाएँ समान रूप से मिलती हैं तो जो भी पैसा खर्च करेंगे वो हमारे लिए कर योग्य हो जाएगा। सभी कर्मचारियों को समान रूप से सुविधा नहीं मिलती है तो बाह्य एजेंसी, कोई दूसरी एजेंसी कितना वसूल करती है वही हमारी सुविधा का मूल्य हो जाएगा। यदि कर्मचारी ऑफिस के काम से गया है, केवल ऑफिस के काम से, तो ये सुविधा करमुक्त होगी। लेकिन इस स्थिति में भी यदि कर्मचारी के साथ उसके परिवार के मेंबर्स गए हों या फिर वो ऑफिस का काम खत्म होने के बाद भी वहाँ पे ठहर गया हो, तो जो भी एक्स्ट्रा खर्चा होगा वो हमारी सुविधा का मूल्य माना जाएगा। एक पॉइंट और है इसके अंदर ही, यदि नियोक्ता परिवहन कार्य में संलग्न है, मतलब आपका एम्प्लॉयर की खुद की आपकी ट्रेवल एजेंसी है, खुद का ट्रांसपोर्ट का काम है, उस स्थिति में कर्मचारी और उसके फैमिली मेम्बर्स को यदि कोई सुविधा दी गई है तो वो सुविधा केवल विशिष्ट कर्मचारियों के लिए कर योग्य होगी, बाकी सबके लिए कर मुक्त होगी। मतलब आपका नियोक्ता खुद ही ट्रांसपोर्ट एजेंसी है उसकी, और फिर वो यात्रा की सुविधा आपको देता है और आपके परिवार को देता है, तो आप यदि विशेष कर्मचारी हैं तो कर योग्य होगा, विशेष कर्मचारी नहीं है तो ये कर योग्य नहीं होगा। विशेष कर्मचारी कौन से होते हैं कौन से नहीं होते हैं ये हम आगे आने वाले वीडियो में देखेंगे। अभी आप सिर्फ ये याद रखिए कब ये होगा कब नहीं होगा। विशेष कर्मचारी को मैं डिटेल में आपको आगे की वीडियो में बताऊंगी।
ऐसे ही आपकी जो एलटीसी है, अवकाश यात्रा सहायता, ये भी इसमें शामिल नहीं होगा। इसके अलग से नियम होते हैं, जिसका भी मैंने आपको आगे एक वीडियो बनाया हुआ है, जिसमें आपको समझाऊँगी कि अवकाश यात्रा सहायता एलटीसी क्या होती है, इसके कर मुक्ति के कर योग्य के क्या नियम है। इन सभी सुविधाओं के लिए यदि आपका नियोक्ता आपको फ्री नहीं दे रहा, आपसे कोई राशि वसूल करता है, मतलब सुविधाएँ फ्री में नहीं है, आपको घूमने की सुविधा फ्री नहीं है, कुछ पैसा वसूल कर रहा है, तो जो भी राशि वसूल की जाती है उसको आप सुविधा के मूल्य में से घटा देंगे तो जो राशि निकलेगी वो हमारे लिए हो जाएगी कर योग्य। जैसे सपोज करो कि आपके नियोक्ता ने खर्चा किया दस हज़ार रुपये, आपसे वसूल कर लिए दो हज़ार रुपये, तो फिर आपका जो कर योग्य राशि होगी वो केवल आठ हज़ार रुपये ही होगी, यहाँ पर दस हज़ार रुपये नहीं होगी। यानी जितनी राशि आपसे वसूल कर ली गई है उतना अपन कर योग्य राशि में से घटा के दिखा देंगे। अगला पॉइंट है हमारा निःशुल्क भोजन, नाश्ते और शीतल पेय की सुविधा। यदि ऑफिस आवर्स के दौरान आपको कोई चाय या हल्का नाश्ता या गैर नशीला कोई ड्रिंक दिया जाता है तो वो अपना पूर्णतः कर मुक्त होगा। यानी नाश्ते के फॉर्म में दिया गया है वर्किंग आवर्स में, कार्यालय समय के दौरान वर्किंग आवर्स में, ऑफिस आवर्स में यदि आपको चाय नाश्ते की सुविधा है तो पूर्णतः कर मुक्त होगी। यदि आपका ऑफिस कहीं रिमोट एरिया में है, शहर से बहुत दूर, कहीं दूर दराज के क्षेत्रों में आपका ऑफिस है, या कोई आपका अपतटीय क्षेत्रों में, सी शोर पर, समुद्र तट पर या कहीं दूर क्षेत्रों में आप काम कर रहे हैं, तो उस जगह पर आपको यदि भोजन की सुविधा होगी तो वो भी क्या होगी, हमारे लिए कर मुक्त होगी। इसके अलावा, मतलब दूर दराज के क्षेत्रों के अलावा यदि आपको किसी अन्य स्थान पर भोजन की सुविधा है तो पचास रुपये प्रति भोजन, फिफ्टी रुपीज़ पर मील तक कर मुक्त होगी, शेष राशि कर योग्य होगी। यानी रिमोट एरिया के अलावा कहीं पर आपको खाने की सुविधा दी गई है तो वो जो भोजन का आपका जो खर्चा है वो पचास रुपये प्रति मील तक कर मुक्त होगा, शेष राशि हमारी कर योग्य होगी। यदि यही सुविधा आपको ऑफिस आवर्स के बाद दी जाती है तो फिर हमारी वो पूर्णतः कर योग्य होगी, फिर हमको कर मुक्ति इसमें नहीं मिलेगी। सिर्फ ऑफिस आवर्स के दौरान ही ये नियम लागू होंगे। यदि आपको खाने के कूपन दिए गए हैं, मतलब खाने के खर्चे का आपको खाने के कूपन दे दिए गए हैं, तो खाने का कूपन यदि आपने खाने पर ही खर्च किया है तो ही वो करमुक्त होगा, अन्यथा वो कर योग्य हो जाएगा। यदि आपने नई कर की दरों का आपने ऑप्शन लिया है तो फिर अब फूड कूपन क्या होंगे, हमारे लिए पूर्णतः कर योग्य हो जाएंगे। सेम ऐसे ही अपना अगला पॉइंट है उपहार, वाउचर व टोकन का मूल्यांकन। यदि आपका नियोक्ता आपको कोई या आपके परिवार के मेंबर्स को किसी समारोह पर या किसी फेस्टिवल पे कोई उपहार देता है या वाउचर देता है या टोकन देता है, तो उसके बदले में जो भी राशि आपको मिलेगी जिसके बदले में कोई उपहार प्राप्त किया जा सकता है तो नियोक्ता द्वारा व्यय की गई राशि सुविधा का मूल्य होगी। मतलब कोई भी आपको उपहार दिया गया है या उपहार के बदले में कन्वर्ट होने वाला कोई टोकन दिया गया है तो वो हमारे लिए पूर्णतः कर योग्य होगा। बस ये ध्यान रखना है, यदि ये उपहार पाँच हज़ार रुपये तक है तो ये कर मुक्त होगा, पाँच हज़ार से ज़्यादा है तो ही हमारा ये कर योग्य होगा उपहार। पर यदि उपहार पूर्णतः कैश के फॉर्म में या कैश में कन्वर्टेबल है, मतलब आपको जो उपहार कैश के रूप में ही दिया गया है या फिर इस फॉर्म में दिया गया है कि तुरंत कैश में कन्वर्ट हो सकता है, तो फिर पूर्णतः कर योग्य होगा, फिर उस पर पाँच हज़ार का नियम लागू नहीं होगा। मतलब मैं फिर रिपीट कर रही हूँ, यदि उपहार आपको वस्तु के रूप में दिया गया है तो पाँच हज़ार तक कर मुक्त है, शेष राशि कर योग्य है। उपहार आपको कैश में या कैश में कन्वर्टेबल है तो फिर वो हमारे लिए पूर्णतः कर योग्य होगा। सेम ऐसे अपनी अगली सुविधा है क्रेडिट कार्ड की सुविधा। यदि कर्मचारी को या उसके परिवार के मेंबर्स को नियोक्ता कोई क्रेडिट कार्ड या एड ऑन कार्ड कोई देता है तो जितना भी पैसा उसने खर्च किया होगा कार्ड के ऊपर वो हमारी सुविधा का मूल्य हो जाएगा। जितना भी पैसा आपने खर्च किया है मेंबरशिप का या एनुअल फीस का या जो भी पैसा उसने खर्च किया है, ये सब हमारे लिए पूर्णतः कर योग्य हो जाएंगे जो नियोक्ता ने चुकाए हैं। लेकिन यदि नियोक्त कर्मचारी प्रूव कर देता है कि ये सारे खर्चे ऑफिस के लिए किए गए हैं, जिसका आपने लेखा भी रखा हुआ है और ये क्लियर है कि ऑफिस के लिए ही सारे खर्चे किए गए हैं, तो फिर क्रेडिट कार्ड की सुविधा हमारे लिए करमुक्त हो जाएगी। यानी नट शैल में कोई भी चीज़ ऑफिस के लिए की गई है तो करमुक्त होगी, निजी प्रयोग के लिए की गई है तो हमारे लिए वो कर योग्य हो जाएगी। सेम इसी तरीके से क्लब की मेंबरशिप है। यदि कर्मचारी को उसके फैमिली के मेंबर्स को आपका नियोक्ता कोई क्लब की सुविधा देता है तो जितना भी पैसा आपने खर्च किया होगा वो हमारे लिए क्या हो जाएगा, कर योग्य हो जाएगा। लेकिन यदि किसी क्लब की आपके नियोक्ता ने नियमित मेंबरशिप ले रखी है जिसका उपयोग उसका कर्मचारी उसके फैमिली के मेंबर भी करते हैं, तो जो भी निगमित यानी जो भी आपका निगमित सदस्यता शुल्क होगा वो तो हमारा कर योग्य नहीं होगा, क्योंकि वो तो कंबाइंड रूप से दे रहा है आपका वो। उसके अलावा जो खर्चे होंगे वो हमारे लिए पूर्णतः कर योग्य हो जाएंगे, बशर्ते वो निजी प्रयोग के लिए हों। ऑफिस प्रयोग के लिए हैं तो, तो कर मुक्त होंगे, निजी प्रयोग के लिए हैं तो कर योग्य हो जाएंगे। लेकिन हेल्थ क्लब की और स्पोर्ट क्लब की जो सुविधा होती है, ये मान के चलते हैं कि नियोक्ता अपने कर्मचारियों को हेल्दी रखने के लिए खुद सुविधा दे रहा है ताकि वो अच्छी तरह से काम कर सकें, तो अपने ही ऑफिस के फ़ायदे के लिए दे रहा है, इसलिए हेल्थ क्लब की सुविधा और स्पोर्ट क्लब की जो सुविधा होगी वो पूर्णतः करमुक्त होगी, इसको इनकम में शामिल हमें नहीं करना है। तो ये सारे पॉइंट्स हैं जो सभी कर्मचारियों के लिए पूर्णतः कर योग्य हैं।
उनको कितनी राशि शामिल करनी है, कितनी नहीं करनी है, ये सारी चीज़ें आपको ढंग से देखनी है। इस वीडियो में मैं आपको हैंड रिटन नोट्स भी, उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। उन नोट्स को यदि आपने पहले लिख लिए हैं तो बहुत ही बढ़िया है, नहीं लिखे हैं तो नोट्स को आप लिख के याद कीजिए। लिखने से आपको याद करना भी आसान हो जाएगा और आपके पास एक कंपाइल नोट्स तैयार हो जाएंगे जो रिवीजन के लिए अच्छे रहेंगे। तो मैं इसमें लिंक मैं आपको डाल दूँगी इस वीडियो के साथ। उस नोट्स को आप पढ़िए, समझिए, याद कीजिए। हर वीडियो के साथ आपको मैं एक दिन का गैप दूंगी, उस गैप में आपको नोट्स अच्छे से याद करके रखने हैं ताकि अगले वीडियो आने तक अपन जब किश्तों में याद करेंगे तो हमारे को अच्छे से याद हो जाएंगे। यदि आप उसको पेंडिंग करते जाएंगे तो जब बड़ा क्वेश्चन के अपने वीडियो शुरू होंगे और आपको नोट्स क्लियर नहीं होंगे तो आपको बहुत दिक्कत आएगी क्वेश्चन को समझने में और करने में, और आपको मुश्किल लगेगा। आप स्टेप बाय स्टेप सारे नोट्स को याद करते जाते हैं तो बड़े क्वेश्चन शुरू होने तक आपको सारे नोट्स या तो क्लियर हो गए होंगे या ऑलमोस्ट सारे याद हो गए होंगे, तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, क्वेश्चन आराम से समझ में आ जाएंगे। इनकम फ्रॉम सैलरी अपने आप में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें से ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन आने के चांसेस सबसे ज़्यादा हैं। तो ये चैप्टर आपको अच्छे से समझना है और अच्छे से करना है। तो मेरे साथ इस वीडियो के साथ साथ अपने नोट्स को आप लिख के अच्छे से याद कर लें। कोई भी डाउट यदि है तो मुझे आप पूछिए, कॉल फ़ोन करके पूछिए या व्हाट्सएप पे पूछिए, या आप इसमें आप डाल दीजिए कि आपको क्या दिक्कत आ रही है, तो मैं आपको समझा दूंगी और अपने डाउट्स को साथ के साथ ही क्लियर करते हुए चलिए। आज के लिए इतना ही।